हर्याणा से लोग आए हमारे दो जुनेद वा नासीर को किटनैप करके लेगे और उनकों जिन्ना चला दिया बढ़की उनका कहने का मतलब था कि मेवात में ही क्राइम होता है आता कहां से हर्याणा से आता है चला जाता है बेलकुल सच्चाई बयान करिये उस विधायक ने, ऐसा हुआ है, अगर इनकी यां कुछ हो जाता न, यह तो 12 दिन तक नहीं करते और जने क्या-क्या मांगते, लेकिन हमारे भोले-भाले लोग थे, उनको तो समझ नहीं थी, कर दिया उनका अंतिम संस्कार, तो मैं इस सदन के माध्यम से डिमान करती, उन लोगों को वोई सभी मिलना चाहिए, जो उद्यपूर में कनहिया को मिला था. कर दिने बड़ा दिल रखते हुए, हाला कि इनके इलाकों में, इनकी विधान सभाओं में, खुब स्कूल, क्रमोनत भी किये, कॉलेज भी खोले हैं, लेकि मैं सुबा से देख रही हुए, बुराई करने में लग रहे हैं, अंत में आप से मांग भी रहे हैं, तो मैं मंत्री सामाजिक वार्थिक द्रश्टी से अन्य जिलों से कोसो दूर है, यहां शिक्षा का उजियाला करने के लिए प्रदेश वा केंद्र सरकार की दर्जनों योजना आई, लेकिन फिर भी यहां शिक्षा का स्तर उस हिसाब से नहीं बढ़ पाया, जिस हिसाब से बढ़ना चाहि स्कार्श्टा सामाजिक द्रशिक दूरत है, बार अनिस ह्भापति मोदे मेवाद च्हेतर में अलवर भाभर भरतपुर में 16 मेवाद आवंज है जिनने 11 आवाद आवासिव विध्याले जो अलवर इस उ hamm sea life rate पार्ट यहां जाये, इसमें बहुत सारा बजट इंफ्रास्ट्रॉक्चर के लिए मेवाद बोर्ड से दिया गया है तो अच्छे स्कूल बन जाएंगे और ये स्कूल मुख्यमंत्री जी ने भी इन के लिए आश्वासन दिया था कि आठवी के स्कूल है गर्वी कर दिया जाएगा लेकिन अभी तक ये बार्वी नहीं हुए म मैं इस सद्धन के माध्यम से आप से मांग करूंगी इन स्कूलों को बार्वी किया जाएं क्योंकि राजिस्थान के समस्थ गर्ल स्कूल चाहे वो कस्तूरवा गांधी भी ते ट्वेल्थ हो गये हैं लेकिन हमारे मेवाद के स्कूल अभी भी आठवी है तो ये सबसे पुर का मतलब था कि मेवाद में ही क्राइम होता है आता कहां से हर्याना से आतो है और वापस चला जाता है जैसे अभी आपने देखा कुछ दिनों पहले हर्याना से लोग आए हमारे दो जुनेत वर नासिर को किट्नैप करके लेगे और उनको जिन्ना चला दिया उन्होंने बिलक उले भाले लोग थे, उनको तो समझ नहीं थी, वो तो छोटा मोटा जो आश्वन संधिया, उसमें हो गे, तो घाट में का कि घटना इस बात को दर्शाती है, कि इलाका बहुत पिछड़ा हुआ है, तो लोगों का अस्तर हमें बढ़ाना ही पड़ेगा, बरना तो वो लोग भ दो, दो सरकारी नौकरिया दो, क्यों नहीं कर पाए, क्योंकि उनको इतनी समझ नहीं थी, तो मैं इस सद्धन के माध्यम से डिमान करती, उन लोगों को गोई सभी मिलना चाहिए, जो उद्यपूर में कनहिया को मिला था, ये उनका अधिकार है, आदमी कोई भी मरे, जीवन में लिखा हुआ है, जो डॉक्टर भीमराव अंबेटकर जी ने लिखा था, अब बात करें, हम शिक्षा की, तो मैं कहना चाहूंगी, कि राजिस्थान में आपका कोटा एक ऐसा कोचिंग सेंटर बन गया, एक रोल मॉडल बन गया है, और कोचिंग सेंटर हमारे भी अलवर में भी हैं, अभी कुछ दिन पहले मेरे सामने, जब 24 से अभी बोर्ट एक्जाम थे, तब कुछ बच्चों का फोन आया कि मैडम हमें हमारे प्रिंसिपल हॉल टिकट नहीं दे रहे हैं, मैंने पूछा क्यों नहीं दे रहे हैं, कि रहे मैडम हम कोचिंग सेंटर में जाते है हमारी फीस तो कोचिंग सेंटर वाले ये स्कूल को देते हैं, फिर वो हमें होल टिकट देते हैं, फिर कोचिंग सेंटर वालों से पूछा, उन्होंने का है मैडम हमने फीस जमानी कराई है, हम सब करा देंगे, तो ये प्राइवेट स्कूल वाले प्रैक्टिकल में नमबर मतलब नहीं देंगे, म्तलब ये टोटल माफिया वरना ऐसा गया है इन subject in which सरकारी 사랑 Takeive was not under the school सरकारी स्कूल के teachers अच्छे है क्वालिफाइड है और यह bachos जाके coaching center में पढ़ाते हैं और वो बच्चों वो मानसिक परताळना इनकी वज़ासे हो रहे हैं कोचिंग सेंटर और यह प्राइवेट स्कूल वालों से, प्राइवेट स्कूल वाली उपेपर डेते हैं उनकी एटंडेंस नहीं होती, तो मैं तो आपसे कहना चाहूंघी कि प्राइवेट स्कूल में 11 और 12 तो बाइयो में व्रीमेट्रिक अटेंडेंस आप कराईए ताकि ये बच्चे उसी स्कूल में जाए और कोचिंग में ना जाए ताकि सच्चाई सब के सामने आए हजारों करोड़ों रुपे कमा रहे हैं प्राइवेट स्कूल और कोचिंग सेंटर और विचारे गरीब बच्चे दो जा नहीं सकते हैं तो वो रह जाते हैं और इनका माफिया है पेपर भी लीग होता है तो इनकी साठगाड से होता है कोचिंग सेंटर से ऐसे नहीं होता है तो इस बात की मैं डिमांड करूंगे कि प्राइवेट स्कूल्स पे थोड़ी लगाम कसनी चाहिए इतनी अधिक फीस भी ये वसूलते हैं और मनमाने काम भी ये करते हैं अब मेरे इलाके की बात करूं तो बहुत से स्कूल मुख्यमंत्री जी ने दियें मैं देते देते नहीं थकूंगा तो मैं तो फिर मांगूंगी कि हमारे इलाके में एक चौरिटी उस्तुमरार स्कूल है उसको बारवी किया जाए एक मांड की में हैं बुजा का में है इसन के बास में इन स्कूलों को भी 12th किया जाए क्योंकि बहुत जरूरत है अगर हमें म का सो कॉल पिछडापन दूर करना है तो इसके अलावा साडोली में एक बाली का स्कूल है जिसको 12th किया आपने लेकिन वहां जगा की कमी है तो हमें नई जगा अलॉट करवाई है तो उसके लिए पूरी बिल्टिंग का पैसा भी मैं चाहूंगी सरकार की तरफ से दिया जा में साइन्स हमारे यहां होना चाहिए और बहुत से प्राइमरी स्कूल से जिनको ज़रूरत है आटी के अनुसार की उनको आठवी कर दिया जाए और कॉलेज की बात करें तो मैं मंत्री जी से कहना चाहूंगी कि आपने तीन कॉलेज दिये फिर भी अगर एक पॉलिटेखनि कॉलेज बनाना चाहिए और कुछ सब्जेक्स भी इसमें एड करने चाहिए और महिला शिक्षा की बात करें सभापती जी तो मुझे लगता है कि अन्य देशों की तुलना में हमारे देश में तो महिला शिक्षा बहुत ही पीछे चल रही है और शिक्षा में मुझे लगता ह कि इसको जो संभाल रहे हैं वो पूरे पूर्शों के हाथ में तो मुझे लगता है इस डिपार्टमेंट में ज्यादा तर महिला ऑफसर्स होनी चाहिए हमारी बैठी अरोडा जी नोंने पहले भी बहुत काम किया है तो ऐसी आईएस ऑफसर्स अगर आप लगाएंगे शिक्ष भी किया तो उसमें आठ कमरे होने चाहिए और पांच भी है तो पांच कमरे होने चाहिए और साइंस है तो लाब होने ही चाहिए ये सारी चीजे मुझे लगता है management level पे तेह हो जानी चाहिए कि कहां कि इसकी ज़रुद है और उसके अनुसार इनको बाट देना चाहिए मुखी मंतरी जी ने बहुत काम किये रोज बच्चों को दूद मिल रहा है यूनिफॉर्म मिल रही है 200 रुपे के बारे में भी बहुत सारे MLA जिकर कर रहे थे कि 200 रुपे में क्या होगा कुछ तो होगा यह भी बहुत बड़ी बात है कि कुछ तो होगा कुछ दिया यी तो है किसी से कुछ लिया तो नहीं है लेकिन इसको जब negative source होती है तो मुझे भी सब बाते negative ही निकलती है और जो बात आई है English Medium की बहुत बड़ा कदम है English Medium का मुझे ध्यान है जब मैं पहली क्लास में थी तो मैं भरतपूर में थी तो वहां तो अंग्रेजी भी Hindi में बढ़ाते थे फिर पांच भी क्लास में मैं South India चलीगी तो वहां Hindi की मैडम कोई बस Hindi आती थी तो ये बहुत फरक था आज से मैं 40-45 साल पहले की बात बत दा रही हूँ और यहां schools में अब English आ रही है तो मतलब हम काफी ये मानों कि 50 साल पीछे चल रहे हैं English के मामले में तो ये करके इस बार बहुत अच्छा किया है कि बच्चों को जो वंचित रह रहे थे प्राइवेट स्कूल में नहीं जा सकते थे वो अब English का पढ़ने का उनको मौका मिलेगा हाला कि teachers की कमी है सब की कमी है लेकिन एक दिन में सब कुछ नहीं सुधरता इस बात को मैं समझती हूँ लेकिन एक शुरुवात करी है बहुत ही positive कदम है और इसका बहुत positive असर हमारे students में गया है और सबने इसकी वावाई भी करी है हाला कि थोड़ी staff की भी कमी हो सकती है लेकिन अब teacher की शिक्षगों की भरती हो रही है तो मुझे लगता है कमी भी दूर हो जाएगी और पद खाली है इसलिए भरती हो रही है पद तो बढ़ाते रहते हैं स्कूल बढ़े तो पद भी बढ़ेंगे खाली होएंगे तो भरती होएगी और नौजवन हमारे नौकरी में भी लगेंगे अन्टी में मैं यही कहना चाहूंगी कि मेवाद को पिछले पन से ना जोट देखा जाए जितना जादा हो सके मेवाद में विकास होना चाहिए इसके लिए मेवाद बोर्ड भी बनाया गया था जिसका बजट पिछली बार 25 करोड था मुझे लगता है उसको कम से कम 100 करोड होना चाहिए इस बार का सारा budget schools में लगा है, rooms में लगा है, पूरा 100% budget उसमें लगा है और तीन विधायक या मेवाद से आते हैं, तीन विधायक आते हैं तो मुझे लगता कुछ ना कुछ बड़िया इलाके में हमारे होना चाहिए ताकि लोगों को भी लगे कि हमने उनके लिए काम किया है और मेव देखिए इस अलवर, भरतपूर, नुह और थोड़ा मत्रवा में बसते हैं, जहां कृषिन जी का जन्नम हुआ था, मैंने भी पूरा इतिहास निकलवाया जागाउं से, कि भी हमारा इतिहास क्या है, तो इतिहास में निकल के आया, कि मेव तो राम और कृषिन के व रखें, सब लोग की मेव क्या हैं और इन्हें मेवा समझे, इन्हें बार बार पिछडे और ये वो कहने हैं कि किसी को जरूत नहीं है, अब याप दस साल में देखिएगा, कि मेव कहां पहुंचे हुए, जब हम तीन विधायक यहां पहुंचे हुए, तो आप सोचों कहां क पास कराएंगे, तो मेवात के छेतर के लिए सबसे जादा से जादा डेवलप्मेंट के काम की होचना करेंगे, बहुत बहुत धन्यवाद, जैहिन